हम सब लोग अपने आप में इतना मस्त है कि हम लोगों को यह भी नहीं पता होता है कि मानवता नाम की भी कोई चीज़ होती है। आज मैं आप लोगों को एक ऐसी ही कहानी सुना रहा हूँ, जिसको सुनकर आपका मन एकदम सोचने पर मजबूर हो जाएगा। करण एक चॉकलेट बनाने वाली कंपनी में काम करता था। एक दिन की बात है, उसको काम पूरा करते करते लेट हो गया और वह उस कमरे में पहुँच गया जहाँ पर सारी चॉकलेट को ठंडा किया जाता था। पूरा कमरा इतना ठंड था कि कोई भी आदमी कुछ घंटों बाद मर सकता था। करण को यह एहसास होने लगा कि अब वह मुश्किल ही बच पाएगा, क्योंकि बहुत रात हो गई है और कोई भी अब अंदर आएगा नहीं और वह ठंड से ही मर जाएगा। अब वह भगवान से दुआ कर रहा था कि कोई तो भेज दो जो मुझको बचा ले, नहीं तो मेरे बीबी और बच्चों का क्या होगा। वह जोर जोर से रोने लगा और बोला, हे भगवान, कोई भी अगर अच्छा काम मैंने किया हो तो एक बार मुझको बचा लो। वह जब जोर जोर से रो रहा था, तभी बाहर बैठे गार्ड को कुछ शक हुआ और वह अंदर आया तो सामने एक आदमी को बेहोश देखा तो उसको समझ में नहीं आ रहा था कि वह क्या करे और कैसे करे। उसने तुरंत ही उस आदमी को उठाया और ले जाकर हीटर से उसके शरीर को कपड़े खूब गर्म किया और कुछ ही देर बाद उसको होश आ गया। वह आदमी उस गार्ड को बोला, मैं आपका यह एहसान कभी नहीं भूलूँगा। फिर उस गार्ड ने बोला, भाई तुम रोज मुझको आते और जाते नमस्ते करते थे, लेकिन आज तुम न बाहर आए और न ही मुझको तुम्हारी आवाज़ सुनाई दिया। यहाँ बहुत ही काम लोग हैं जो मुझको नमस्ते करते हैं, लेकिन तुम एक ऐसे इंसान हो जो मुझको जितनी बार देखते हो उतनी बार नमस्ते करते हो। आज जब तुम फैक्ट्री से बाहर नहीं आए तब मुझको कुछ गड़बड़ लगा और मैं फैक्ट्री के अंदर गया और वह पर मैंने तुम्हारे जोर जोर के रोने की आवाज़ आई। जब तक मैं उस कमरे में पहुँचा तब तक तुम बेहोश हो गए थे और फिर मैं तुमको यहाँ पर लाया। तो दोस्तों, इस कहानी से हम लोगों को यही सीख मिलता है कि उस आदमी की जान सिर्फ और सिर्फ नमस्ते करने वाले गार्ड ने बचा लिया। इसलिए कहा गया है कि जैसा आप करोगे वैसा ही आप पाओगे।